नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
शुक्रवार 3 नवंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रबी उलसानी 18, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास कार्तिक, पक्ष कृष्ण।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि षष्ठी नंदा संज्ञक तिथि रात्रि ग्यारह बजकर आठ मिनट तक, तदनंतर सप्तमी भद्रा संज्ञक शुभ तिथि है। षष्ठी तिथि में काठ के दातुन, यात्रा, उपटन तथा चित्रकारी के कार्य छोड़कर युद्ध, वास्तु, अलंकार आदि व अन्य मांगलिक कार्य सिद्ध होते हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र पुनर्वसु चर व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र संपूर्ण दिवारात्रि है। पुनर्वसु नक्षत्र में यथा आवश्यक शांति, पुष्टता, यात्रा, अलंकार, घर, सवारी, मशीनरी, पत्रादि, विद्या व कृषि संबंधी कार्य शुभ होते हैं।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग सिद्ध नामक नैसर्गिक शुभ योग दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक, तदंतर साध्य नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग व रवियोग नामक दोष समूह नाशन शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि तथा कुमार योग नामक शुभ योग सूर्योदय से रात्रि ग्यारह बजकर आठ मिनट तक है। करण गर नामकरण प्रातः साढ़े दस बजे तक, तदुपरांत रात्रि ग्यारह बजकर आठ मिनट तक वणिज नामकरण, इसके बाद भद्रा प्रारंभ हो जाएगी।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर, और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा रात्रि एक बजकर चौबीस मिनट तक मिथुन राशि में, तदंतर कर्क राशि में होगा। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा में चंद्रमा सम्मुख होगा, जो पश्चिम दिशा की यात्रा में लाभदायक व सुखप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व युगानुसार आज पुनर्वसु नक्षत्र में देव प्रतिष्ठा, वाहन क्रय करना, मशीनरी प्रारंभ व नामकरण के शुभ तथा गृहारंभ व गृह प्रवेश के अति आवश्यकता में मुहूर्त हैं। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से पूर्वाह्न दस बजकर अड़तालीस मिनट तक क्रमशः चर लाभ व अमृत, दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर बाद एक बजकर तैंतीस मिनट तक शुभ तथा साय चार बजकर चौदह मिनट से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम के, को, ह, ही आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। रात्रि एक बजकर चौबीस मिनट तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मिथुन व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि कर्क है। मिथुन राशि के स्वामी बुध व कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धि श्रेष्ठ, विद्वान, कवि हृदय, बहुमित्रों वाले, माता पिता की सेवा करने वाले और प्रसिद्ध होते हैं। इनका भाग्योदय 25 वर्ष की आयु तक हो जाता है। मिथुन राशि वाले जातकों को अपने कार्य क्षेत्र में कुछ व्यवधान के बाद लाभ होगा। किसी प्रकार के संभावित विवाद को टालने का प्रयत्न करें। यात्रा लाभदायक रहेगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।